बाई और बेहनों एक पुरानी कहावत है न दीने बाजुले आईता बार पनी बार छे यानि जो कोई आपको कुछ अच्छा दे नहीं सकता वो सिरफ बहाने डूनता है दस साल दीदी को आपने पूरी ताकत दी दीदी ने क्या दिया क्या दीदी ने आपका परचा पट्टा दिया क्या क्या दीदी ने आपका पर्चा पट्टा दिया क्या क्या दीदी ने चाय और सिंको ना भागानों में सही मजदुरी देना तै करवाया क्या क्या दीदी ने बनवासी साथियों के लिए फोरेस राइट एक्स लागू किया क्या किया क्या क्या दीदी ने पहाड के विद्यार्तियों को सुभीदा दी क्या क्या दीदी ने D.I. Fund System को खत किया कि नहीं किया दीदी ने आपको सिर्फ भाव दिया बेदभाव दिया लॉकडाउन के समय केंदर सरकार ने जो मुप्त चावल भेजे मुप्त चना भेजा था उसको भी तुरुमुल के तोला बाजों ने लूट लिया माताई बेहने मैंने जो चावल भेजा वो चावल आपको अच्छा लगा था कर नहीं लगा था मैंने जो चावल बेजा वो अच्छा दाग नहीं था उसमें भी कट कम्पनी आ गई भाई और भेनों दीदी ने गरीबों दलीतों आदिवासियों पिछडों किसी को उनका जायज हक नहीं दिया दीदी ने गर में नल नहीं दिया खेतों में सीचाई का पानी नहीं दिया लेकिन यहां की नदियों को माफिया के हवाले जरूर कर दिया हर्च किम मैं तोला बाजी हर्च किम मैं कट मनी यही सिली गुड़ी में ही कुछ दिन पहले दिदी ने कहा कि उनके तोला बाज तो सिरफ सो दो सो पान्सो रुपिये लेते है इसमें क्या बड़ी बात है बताओ भाई बड़े आराम से दिदी कह रही है कि तोला बाज तो सो दो सो पान्सो रुपिया लेते हैं इसमें इतना चिल्लाते के हैं मोदी भाई यो बहनो हम छोटे थे ज़र कथा सुनी थी उस कथा में एक बहुत बड़ा डाकू लुटे रहा उसको फांसी की सजा हुई जब फांसी की सजा हुई तो उसको पूछा बया तुमारी अंती मिच्छा क्या है तो उसने कहा मुझे मेरी मा को मिला है तो फिर सरकार ने ववबस्ता की कि फांसी पर जाने से पहले उसको उसकी मा से मिलवा दिया जाए जब अपनी मा को मिला तो मा को जपड करके उसने मा की ना को काट लिया अपनी मा की ना को काट लिया फांसी पे जाने से पर ये काट लिया तो लोगों ने पूछा कि भाई तुमने अपनी मा पर ये को किया तो उसने कहा जिम मैं छोटी चोरी करता था उस दिन अगर मेरी माने रोका होता तो मैं इतना बड़ा लूटे रा न बनता मुझे फांसी पर जाने की नौबत नहीं आती और दिदी कह रही है सो दो सो पांसो लेते उसमें क्या है दिदी ये बही खेल है जो फांसी पर लटकने वाले अपनी मां की ना काट ली थी अरे दिदी ओ दिदी अब आपको गरीब का दर्द दिखाई नहीं देता गरीब की परेशानी दिखाई नहीं देती गरीबों की दुश्मन ऐसी टीमसी सरकार को जाना ही होगा आपको की आपको की आपको की आपको की आपको के लिए नहीं दो प्यागा है झाल झाल